नमस्कार दोस्तों, IFL Securities में आपका स्वागत है आज हम चर्चा करेंगी Equity Commodity Currency Market के Weekly Outlook पर हम भी इस Outlook में जानने की कोशिश करेंगी कि पिछला हफ़ा कैसा रहा और आने वाले हफ़ती के लिए Market का Trend कैसा रह सकता है Important Level कौन-कौन से होंगे और Market में कौन-कौन से Important Factor हो सकते है सबसे पहले हम बात करें Equity Market की तो हमने देखा कि Dow Jones करीबन 0.31% Gains के साथ 34,861 के स्थर पर बंद होता हुआ देखा गया वहीं अगर हम Nifty और Census की बात करें तो यहाँ पर हमने downtrend आते हुए देखा Sensex करीबन 0.87% की गिरावट के साथ 57,862 के स्थर पर बंद हुआ वहीं Nifty के अंदर करीबन 0.78% की गिरावट रही और Nifty करीबन 17,153 के लेवर पर बंद होता हुआ देखा गया हमने देखा कई ना कई हायर लेवर पर FIS की सेलिंग होने की वज़े से भावों में गिरावट देखने को मिली जबकि अगर हम टेक्निकल चार्ट पे देखे तो मार्किट लोवर लेवल से काफी रिकर हुआ लास्ट टो लास्ट में मार्किट 16,000 के आसपास ता वहां से कच्छी कासी रिकवरी देखने को मिली हाला कि अगर हम एक सपोर्ट लेवल की बात करें तो करीबन 16,000-800 से लेकर 16,000-300 के बीच काफी स्टॉंग सपोर्ट जोन है निफ्टी के लिए और रेजिटर्स करीबन 17,000-550 से लेकर 17,000-900 के बीच रहेगा हमें लगता है कि जिस तरीके से टेक्निकल चार्ट फॉर्मिशन है यहाँ पर बाय उनिफ्स की स्टेजी निफ्टी में देखने को मिल सकती है और एक्यूटी मार्केट हमें लगता है नेक्स्ट वीक भी बाउंस बैक के साथ ट्रेड हो सकती है यहाँ पर लोवर लेवल पर खरदारी की सला रहेगी अब हम बात करते हैं को मार्केट के हमने देखा कि को मार्केट में अच्छी का से रिकवरी देखने के मिली गोल के भाव करीबन 1.14 पसंट की चेंस के साथ 22,388 के स्टर पर बंद हुए वहीं इंटरनेशनल मार्केट में गोल का भाव 19,57 डॉलर के आसपास टेड होता हुआ देखा गया यहाँ पर भी करीबर हमने 2% तक के आसपास की बढ़त बनते हुए देखी गोल के अंदर फ्रेश डिमांड आने की वज़े से और जियोपोलिकर टेंशन बनने की वज़े से हाईयर क्रूड और ओयल के प्राइजिस होने की वज़े से इंट्रिशन की वज़े से हमने अच्छी खासे रिकवरी आते हुए देखी गोल की डिमांड फिजिकल फॉर्म में अगर हम सिल्वर की बात करें तो सिल्वर के अंदर भी करीबन एक पर संट जाद की गेंद देखने को मिले में इंट्रेशन मार्केट में सिल्वर के भाव करीबन 25.48 डॉलर पर राउंस के बंद होते हुए देखे गए इंट्रेशन मार्केट में 26.20 डॉलर पर राउंस के लेवल देखने को मिल सकते है तो गोल्ड और सिल्वर में अगने हफते के लिए खरदारी की सला रहेगी वहीं अगर हम बात करें अब बेस मडल्स की बेस मडल्स में हमने एक मिलाज जूला रुप देखा कॉपर के भाव अल्मोस्ट फ्लैट क्लोज होते हुए 818 पॉइंट डंपे के सर पर बंद होते हुए देखे गए कॉपर में अगले अफ़ते के लिए स्ट्रॉंग सपोर्ट 805 से लेकर 790 यहां पर टेक्निकल चार्ट पॉजिटीव है फंडमेटल साइट जाए तो कुरूट के भाव बढ़ने की वजह से यहां पर और तेजी देखने को मिल सकती है हमारा मानना है कॉपर के अंदर भी करदारी का टेट ले सकते हैं उपर में टार्गेट 830 से लेकर 835 तक के लेवल कॉपर दिखा सकता है वह अगर हम जिंक की बात करें तो जिंक नहीं यहां पर काफी अच्छा पॉपॉर्मेंस दिखाई पाच परसेंट से ज्यादा के गेंस जिंक के अंदर देखने को मिले तो 338 के स्थर पर बंद होता हुआ देखा गया जिंक में इंपॉर्टन सपोर्ट 330 से लेकर 322 रेइस्टेंस 345 से लेकर 355 कर रहेगा हमरा माना एजिंक के अंदर अगले अफ़ते के ले करदारी कर सकते हैं उपर में टार्गेट 345 से लेकर 350 तक हो सकता है वहीं अगर हम देखें ऐल्मूनियम की बात करें तो ऐल्मूनियम के अंदर हमने 6% से ज़्यादा के कीन साते हुए देखे और ऐल्मूनियम के भाव 291.45 के सरबर देखने को मिले अल्मूनियम की शॉर्टेज होने की वज़े से यहां पर अच्छी खासी करदारी ठेखने को मिली अल्मूनियम में महत्पून सपोर्ट 285 से लेकर 277 रेइस्टेंस 298 से लेकर 305 का रहेगा अल्मूनियम में अगले हफते के लिए करदारी का ट्रेड ले सकते हैं यहां पर टार्गेट 298 से लेकर 302 का हो सकता है वहीं अगर हम बात करें अब क्रूड ऑयल की सबसे ज्यादा वोलेटिलिटी हमने क्रूड और नैच्रल गैस में आते हुए देखी क्रूड के भाव जहां पिछले हफते 9% से ज्यादा की तेजी के साथ 8 और 618 के स्थर पर बंद होते हुए देखे गए वहीं नैच्रल गैस के भावों में हमने करीबन 14% की तेजी देखी और नैच्रल गैस के भाव 446.45 के स्थर पर बंद होते देखे गए आज़े में यहां पर हमें ना कहीं एक तेजी बंदे वह देखी यूस के वीकले हमने हिटा देखे जहां पर हमने सप्लाई शाटेज को आते हुए दिखा और यहां पर क्रूड के भावों में हमने अगेन तेजी डॉटकी भी देखी क्रूड के लिए भैत्पुन सपोर्ट 8200 से लेकर 7700 रेस्टेंस 9000 से लेकर 9450 करहेगा यहाँ पर हमारी खरिदारी की सला रहेगी उपर में टार्गेट 8200 से लेकर 9000 तक हो सकता है और इंटरनेशनल मार्केट में 125 जॉरलर से लेकर 127 जॉरलर के नेवल क्रूड में देखने को में सकते हैं वहीं नेच्वल के अगर बात करें तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट 405 से लेकर 375 रेस्टेंस 445 से लेकर 460 करहेगा यहाँ पर भी खरदारी की सला है और नेच्वल के भाव उपर में 445 से लेकर 450 तक के लेवल को चूँ सकते हैं अगले हफते के लिए भी खरदारी का ट्रेड कायम रह सकता है अब हम बात करते हैं करन्सी सेग्मेंट की करन्सी सेग्मेंट में हमने देखा यूएजडी आयनार थोड़ा सा डेप्रिशेट होका ट्रेड हुआ 0.47% की तेज़ी यूएजडी आयनार में रही और यहाँ पर अगर हम देखें तो एक खरदारी का ट्रेंड देखने को मिला डॉलर के अंदर थोड़ी सी खरदारी देखने को मिली यूएजडी आयनार में इंपॉर्टन सपोर्ट 75.70 से लेकर 75.30 तक रहेगा राइस्टन जोन जो है 76.60 से 77 की बीच रहेगा हमारा मानना है यूएजडी आयनार में ट्रेंडिंग रेंज बनी रहेगी जो की नीचे में 75.70 से 76.60 के बीच रहेगी यहाँ पर हमारा मानना है रुपी में हम हाईयर लेवल पर अप्रिशेशन देख सकते हैं तो रुपी में यहाँ पर करदारी का ट्रेड ले सकते हैं अगर हम बात करें तो डॉलर के अंदर पिकवाली का ट्रेड ले सकते हैं नीचे यहाँ पर करीबन 75.70 तक के लेवल देखने को ले सकते हैं इसके विप्रीद अगर हम GBP-INR की बात करें तो यहां पर हमने ट्रेंड पॉजिटीव होते हुए देखा और GBP-INR 0.42% की गेंस के साथ 100.56 के लेवल को देखने को मिला हाला कि यहां पर हमने higher levels देखे थे मगर वहां पर GBP-INR sustain नहीं होता हुए दिखाई दिया और हमने एक higher level से कुछ profit point भी देखी है GBP-INR में strong support 100 से लेकर 99.20 रहेगा resistance 101.10 से 101.80 रहेगा यहां पर विक्वाली की सला है यहां पर target 100 से लेकर 99.50 तक दिखने को मिल सकता है तो GBP-INR में विक्वाली के साथ rate ले सकते हैं अब हम बात करते हैं agriculture commodity की सबस्यादा वाल्डेटी हमने agriculture commodity माते हुए देखी अगर हम ग्वार की बात करें तो यहां पर करीबन 0.19% के साथ 6,132 के स्थर पर बंद होते हुए देखे गए physical market में moderate demand supply होने की वज़े से भावो में एक range one moment देखने को मिली अगर हम यहां पर support level की बात करें तो 6,000 का support level resistance 6,450 का रहेगा ग्वार स्वीट में अगले अप्ते के लिए range 6,000 से लेकर 6,300 की रहेगी हमारा मानना है यहां पर lower level पर ख़दारी का trade बनाए जा सकता है वहीं अगर हम बात करें मसालों की तो यहां पर हमें turmeric के अंदर गेरी पर्शंट ज्यादा की तेजी आते हुए देखी और turmeric के भाव 8,800 लग इस तर पर बंद होते हुए देखे गए यहां पर important support 8,400 का और resistance 9,200 का रहेगा export demand बंडने की वज़े से बंडियों के अंदर आवक कम होने की वज़े से turmeric के भाव को support आता हुए दिखाई दिया और turmeric के भाव उपर में 9,000 के स्थर पर चूते हुए दिखाई दिये expected है कि इन turmeric के भाव में अगले हथे हम 9,000 तक के level देख सकते हैं और आने वाले दिनों में मसालों में तीजी का नुमान दगाया जा सकता है अगर हम बात करें cotton की जो कि सबसे ज़्यादा quality हाँ पर देखने को मिली करीबन almost 6% के gains के साथ cotton के भाव उपर में 41,460 के स्थर पर बंद होते हुए देखे गए वेश्वी काड़नों की वज़े से सप्लाई कम होने की वज़े से ड्रॉट सिच्वेशन यूएस में होने की वज़े से भावों में तेजी देखने को मिली expected है अगले हथे भी cotton के भावों में तेजी का रूप बना रहेगा यहाँ पर सपोर्ट MCX में 40,000 का और रेस्टेंस 40,000 का रहेगा हमारा मानना है cotton के अंदर खरदारी का ट्रेट ले सकते हैं उपर में टार्गेट 42,000 पांतों से लेकर 40,000 के बीच हो सकता है कहीं न कहीं अगले हथे खरदारी का ट्रेंड लॉट से वह दिखेंगे तो एकरिकल्चर कुमोरिटी में बायोटिप्स की स्टेटेजी यूज़ कर सकते हैं तो यह दा दोस्तो वीकली आउट्लूक आशा करते हैं आपको फसंद आएगा ऐसी इंडस्टिंग वीडियो के लिए आप हमारा यूट्यूब चैनल आएपल सेक्यूरिटी का ट्विटर आएफल सेक्यूरिटी का तेली गरामची चैनल को आप यहाँ पर सब्सक्राइब करें ऐसी वीडियो आपको मिलते रहेंगी जो कि आपके पूर्टकुलियो को अच्छा करने के लिए हल्प करेंगी हमें लगता है कि आप इस पोर्टोलियों का अपने पोर्टोलियों को इस वीडियों से काफी आपको हेल्फुल देखने को मिलनेगा धन्यवाद